नमस्कार दोस्तों, हर जगह जिस तरह कैंडिडेट बहुजन समाज पार्टी ने उतारे और जिसकी वजह से गठबंधन खासकर वेस्ट यूपी में हार गया, अगर ऐसा ही Kairana में हो जाता, Kairana में बहुजन समाज पार्टी का मजबूत कैंडिडेट आ जाता तो Nahid Hasan जीत ना पाते। हालांकि पहले भी राष्ट्रीय लोकदल से 2017 में भी अनिल चौहान मैदान में थे, उस समय भी लगभग 19,000 वोटों से Nahid Hasan जीत गए थे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होना था। इस बार बहुजन समाज पार्टी ने जहां भी अपना कैंडिडेट उतारा वहां भारतीय जनता पार्टी जीत गई। लोगों का तो ये भी मानना है कि बहुजन समाज पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी से पैसे लेकर ऐसा किया है। अब आप गंगो देख लीजिए, गंगो में नोमान मसूद उतरे और इंदर सैन जो कि गठबंधन के प्रत्याशी थे हार गए। नकुड़ में साहिल खान उतार दिए, वहाँ धर्म सिंह सैनी हार गए। देवबंद में हार गए। लेकिन शामली, Kairana, थाना भवन तीनों जगह तीनों जगह कैंडिडेट जो था bjp का वो हार गया, क्योंकि यहाँ बहुजन समाज पार्टी से कोई भी मजबूत कैंडिडेट मैदान में नहीं था। और सबसे ज़्यादा दुख लोगों को अगर हुआ है और ख़ासकर व्यापारी वर्ग को, वो शामली हारने का हुआ है। इससे ज़्यादा दुख किसी भी सीट को हारने का उन्हें दुख नहीं हुआ है। हमारी ओर से Nahid Hasan को बधाई हो, Nahid Hasan जीत गए हैं। Nahid Hasan और मृगांका सिंह एक ही परिवार से हैं। कुछ समय पहले मुनव्वर के परिवार ने, मुनव्वर हसन का जो परिवार था, कुछ समय पहले वो मुस्लिम में कन्वर्ट हो गया, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और आज परंपरा जो की तू चली हुई है। तो अगली जो वीडियो आएगी हमारी वो इसी चीज़ को लेकर आएगी, कब और किसने इस्लाम कबूल किया और ये पीढ़ी जो है बाबू हुकुम सिंह जी की और मुनव्वर हसन की पीढ़ी एक ही है। मुनव्वर और हुकम सिंह की एक ही परिवार के सदस्य हैं, एक ही परिवार के सदस्य थे। Nahid Hasan, मृगांका सिंह, Iqra hasan एक ही परिवार से हैं। लोग बिना बात बिना किसी मकसद के आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, जिसका कोई ताल्लुक नहीं है आपस में। अगर वो लोग लड़ रहे हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं किसी ऐसे संगठन से जुड़े हुए हैं जो लोगों को बरगला रहा है, हिंदू मुस्लिम करवाना चाहता है और हिंदू मुस्लिम करने से उनका फ़ायदा होता है।
Nahid Hasan का जीतने का सबसे बड़ा कारण यही रहा है कि बहुजन समाज पार्टी अपना मजबूत कैंडिडेट वहां पर नहीं उतार सकी और Nahid Hasan वहां विधायक बन गए। अगर बहुजन समाज पार्टी से, बसपा से मायावती अपना मजबूत कैंडिडेट Kairana में उतार देती तो 100% Nahid Hasan की हार होती और भारतीय जनता पार्टी वहां अपनी जीत कायम कर लेती। धन्यवाद।